हेलो फ्रेंड्स, आज हम Sem Ki Sabji बनाएंगे जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है। तो सबसे पहले हमें सेम को साफ़ करना है। तो यहाँ पे देखिए मैं कैसे इसको साफ़ कर रही हूँ। तो सेम के दोनों किनारे के जो रेशे होते हैं उसे हमें निकाल लेना होता है। तो चाकू की मदद से हम इसे निकाल लेंगे या तो हाथों की मदद से भी ऐसे तोड़ेंगे तो ये आराम से धागे की तरह ये लंबे से निकल जाते हैं। और फिर सेम को हम बीच से काट के और इसको अच्छे से देख लेंगे कि अंदर इसमें कीड़े वगैरह है कि नहीं है। देखिए इस तरह से, तो बिल्कुल इसी तरीके से हमें साफ करके सभी सेम को बना लेना है। तो यहाँ पे एक और दिखा रही हूँ, दोनों तरफ से इसके जो रेशे होते हैं उसे हमें ऐसे ही काट के निकाल लेना होता है और इसको हमें बीच से तोड़ के देख लेना होता है कि इसमें कीड़े वगैरह हैं कि नहीं। सेम बनाने का सबका अलग-अलग तरीका होता है, अलग-अलग तरीकों का अलग-अलग टेस्ट भी होता है। तो Sem Ki Sabji आज हम अपने तरीके से बनाना बताएंगे आप लोग को, जो कि आप लोगों को काफ़ी पसंद आएगा। तो यहाँ पे हमने सेम को धो के और अच्छे से साफ़ करके काट लिया है और तीन हमने टमाटर लिया। टमाटर को हमने ऐसे ही रफली चॉप कर लिया है। एक टमाटर से हमने छः सात भाग कर लिया है और दो तीन आलू ले लिया, आलू को भी हमने काट लिया। तो यहाँ पे हम एक गुली लहसुन को छुड़ा के रख लेंगे मिक्सी के जार में और एक इंच अदरक के टुकड़े को ऐड करेंगे, दो हरी मिर्ची को तोड़ लेंगे और दो चम्मच हमें इसमें सरसों दाना ऐड करना है। अगर सरसों दाना नहीं है तो आप यहाँ पे राई का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। और आधे हमें इसमें प्याज ऐड करना है, तो प्याज को भी हम इसमें काट के ऐड कर लेंगे। एक चम्मच हमें पानी ऐड करके और इसका बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट हमें बना लेना है। जितना ये स्मूथ रहेगा सब्जी का टेस्ट हमारा उतना ही अच्छा आएगा। तो इसी में हम और मसाले यूज कर रहे हैं। तो नमक हम डालेंगे स्वाद के अनुसार, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच मिर्ची पाउडर। तो मिर्ची पाउडर आप अपने हिसाब से ऐड कर लीजिएगा, नमक भी। और इसमें हमें थोड़े से पानी ऐड करके और इसे अच्छा सा एक मिक्स दे देना है, अच्छा सा घोल लेना है, ताकि जब हम मसालों को ऐड करें तो मसाले को हम तड़का लगाए तो ये जो मसाले हैं जले नहीं और बहुत अच्छा ऐसे स्वाद आता है। तो अब हम रखेंगे कुकर गैस चूल्हे पे और उसमें तेल ऐड करेंगे। तो तेल ऐड करके सबसे पहले हमें आलू को इसमें फ्राई कर लेना है, ताकि इस तरीके से आप लोग बनाइएगा बहुत ही सब्जियों का टेस्ट जो है वो बहुत ही हटके आता है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो सबसे पहले हमें आलू को थोड़े से डार्क ब्राउन में फ्राई कर लेना है और यहाँ पे देखिए हमारा आलू जो है उसको उलट पुलट के अच्छे से फ्राई कर लेंगे और कलर भी इसका चेंज हो चुका है। अब हमें आलूओं को निकाल लेना है। तो एक प्लेट में हमें आलू को निकाल ले रहे हैं और उसी तेल में हम एक चम्मच डालेंगे मेथी दाना और दो हमने यहाँ पे साबुत लाल मिर्च ले लिया है। इसको बिल्कुल हमें काला कर देना है, जला देना है। और उसके बाद जो हमने मसाले बनाए थे उसको हमें इसमें ऐड कर देना है। ढक्कन बंद कर देंगे ताकि छींटे वगैरह ना आए। अब मिक्सी का जार धुल के और एक चम्मच के करीब इसमें थोड़ी सी पानी ऐड कर देंगे।
और इसे हमें अब चला लेना है। और इसे हमें जब तक पकाना है, जब तक कि इसका तेल जो है ऊपर सेपरेट ना हो जाए, अच्छे से मसाले भून ना जाए। तो यहाँ पे देखिए तेल ऊपर आ गया है और मसाले जो है हमारे बहुत अच्छे से भून चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे सेम। तो सेम को हमने पहले ही काट के और धुल के अलग से रख लिया था। तो अब हम सेम को डाल देंगे इसमें। तो ये हमारा सेम जो है ढाई सौ ग्राम था। तो आपको अगर क्वांटिटी में ज़्यादा बनानी हो तो आप इसका इस्तेमाल ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब सेम को हम इसमें डाल देंगे इसमें और अच्छे से चला लेंगे। और इसे हमें जब तक भूनना है तब तक मसाले और सेम जो है अच्छे से भून ना जाए, अच्छा सा इसका मतलब कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए, सॉफ्ट ना हो जाए। तो इसे हमें ऐसे ही छोड़ देंगे और दो मिनट के लिए देखिए यहाँ पे सेम जो है अच्छे से भून चुका है। इसमें अंदर कोई भी ज़्यादा मॉइस्चर वगैरह नहीं है, नीचे तले में आप लोग देख लीजिए। और बहुत अच्छा सा सेम जो है हमारा भून चुका है। तो अब हम यहाँ पे डालेंगे टमाटर। तो टमाटर को हम ऐड कर दे रहे हैं। टमाटर को हमें शुरू में मसालों के साथ इसलिए नहीं भूना क्योंकि टमाटर को हमें थोड़े से खड़े खड़े रखने हैं, ताकि टमाटर ऐसे जब दिखते हैं ना तो बहुत ही अच्छा सा कलर लुक आता है सब्जियों का। तो टमाटर भी हमें ऐड करके और टमाटर को ज़्यादा हमें पकाना नहीं है। अब इसको चला लेंगे हम और चला के इसमें जो आलू था उसको हम डालेंगे और पानी साथ ही साथ इसमें पानी डाल देंगे। तो पानी हम आधा गिलास से थोड़ी सी ज़्यादा ऐड कर रहे हैं, मतलब कि एक गिलास में तीन चार चम्मच के करीब हम उसमें पानी थोड़ी सी तले में बचा लेंगे और पानी ऐड कर देंगे। उसके बाद आलूओं को भी हम साथ ही साथ डाल देंगे। और देखिए यहाँ पे पानी जो हमारा ज़्यादा नहीं है क्योंकि हमें इसको ज़्यादा नहीं पकाना है, बस दो सीटी ही हमें इसको पकाना है क्योंकि आलू भी भुना हुआ है, सेम भी बहुत जल्दी से भुन जाते हैं, पक जाते हैं। तो अब हमें ढक्कन बंद करके और दो सीटी आने तक इसे पका लेना है। तो यहाँ पे सेम का जो है दो सीटी आ गया था, हमने पहले ही गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया था और थोड़े से ठंडा होने के बाद इसको हमें अब देख लेना है। तो देखिए यहाँ पे सेम जो है हमारा सब्जी बन के तैयार हो चुका है, देखने में कितना अच्छा लग रहा है। तो अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो आप आप लोग को अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही वीडियो आप लोग को मिलती रहे। फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। टेक।